नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए पोस्ट ऑफिस की एक बेहतरीन सेविंग स्कीम की जानकारी लेकर आए हैं, जिससे कि आप हर महीने थोड़ा थोड़ा सेव करके कुछ समय बाद एक अच्छा निवेश प्राप्त कर सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको उस स्कीम की 100% करेक्ट जानकारी देंगे, तो वीडियो को कहीं पर भी स्किप ना करें और अंत तक वीडियो को वॉच करें। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो नीचे आ रहे सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी ही जानकारी वाली वीडियोस बनाते रहते हैं। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी आगे आने वाली सभी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, बहुत से लोगों को लगता है कि छोटी बचत किसी भी काम की नहीं है, ज़्यादा पैसा निवेश करो तभी उस निवेश पर अच्छा ब्याज कमा पाएंगे। लेकिन मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगी कि अगर आपके पास निवेश के लिए ज़्यादा पैसा नहीं है तब भी आपके पास निवेश के कई बेहतर विकल्प हैं। उन्हीं में से एक ऑप्शन है पोस्ट ऑफिस का रेकरिंग डिपॉजिट, यानी कि पोस्ट ऑफिस की आरडी। तो चलिए पहले जानते हैं कि पोस्ट ऑफिस की आरडी क्या है। तो दोस्तों, पोस्ट ऑफिस की आरडी एक बेहतर विकल्प है उन लोगों के लिए जो हर महीने थोड़ी-थोड़ी सेविंग करना चाहते हैं। इस स्कीम का इस्तेमाल आप एक गुल्लक की तरह कर सकते हैं, मतलब हर महीने एक निश्चित रकम डालते रहें और पाँच साल बाद मैच्योर होने पर आपके हाथ में एक बड़ी रकम होगी। दोस्तों, चलिए अब जान लेते हैं कि इसमें आप पैसा कैसे जमा कर सकते हैं। दोस्तों, आप किसी भी पोस्ट ऑफिस में जाकर अपना आरडी अकाउंट खुलवा सकते हैं। इसमें पैसा जमा करने का एक निश्चय समय होता है। अगर आपने खाता पहली तारीख से लेकर महीने की पंद्रह तारीख के बीच खोला है तो आप अपनी मंथली डिपॉजिट को पंद्रह तारीख तक जमा करा सकते हैं। वहीं अगर आपने अपना खाता सोलह तारीख से लेकर महीने के आखिरी तारीख के बीच खोला है तो आप सोलह तारीख और तीस तारीख के बीच में कभी भी जाकर अपने अकाउंट में पैसा डाल सकते हैं। तो दोस्तों, हम आपको यही सुझाव देंगे कि आप अपना खाता एक दो तारीख या सोलह सत्रह तारीख को ही खुलाएं, ताकि आपके पास पंद्रह दिन का समय हो अपने पैसे को जमा कराने के लिए। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि आप कितना पैसा अपनी आरडी में डाल सकते हैं। दोस्तों, आप मात्र सौ रुपये से निवेश की शुरुआत कर सकते हैं, यानी कि अगर आप महीने में सौ रुपये भी बचाते हैं तो आप उससे भी एक आरडी ओपन कर सकते हैं। वहीं अगर मैक्सिमम लिमिट की बात करें तो आरडी की कोई भी मैक्सिमम लिमिट नहीं है। आप दस के मल्टीपल्स में जितने पैसे चाहें उतने अपने आरडी अकाउंट में डाल सकते हैं। चाहे तो आप पाँच सौ रुपये डालें, हज़ार रुपये डालें, आप अपनी सेविंग के हिसाब से जितने पैसे हो सकें अपने आरडी अकाउंट में जमा करा सकते हैं, वो आपकी सेविंग ही होगी।
दोस्तों, कई बार ये भी होता है कि हम किन्हीं कारणों की वजह से अपने आरडी अकाउंट में पैसा नहीं जमा करा पा रहे हैं, तो इन केस अगर आप अपना पैसा नहीं जमा करा पा रहे हैं तो आपको हर सौ रुपये के ऊपर एक परसेंट की पेनल्टी लगती है हर महीने। यानी कि अगर आपका आरडी अकाउंट सौ रुपये प्रति महीने का है तो आपके आपको एक पर एक रुपये की पेनल्टी लगेगी। दोस्तों, आपके पास दो महीने का समय होता है अपने खाते में पैसा जमा ना कराने के लिए। अगर आप दो महीने तक अपने खाते में पैसा जमा नहीं करा पाते हैं तो दो महीने के बाद आपका आरडी अकाउंट टर्मिनेट हो जाता है और उस समय पर आपके आरडी अकाउंट में जितना भी पैसा होता है वो ब्याज समेत आपके मेन बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। चलिए दोस्तों, अब जान लेते हैं कि आरडी कितने टाइम पीरियड की हो सकती है। दोस्तों, पोस्ट ऑफिस की आरडी पाँच साल तक की हो सकती है, यानी आपको पाँच साल तक हर महीने एक निश्चित रकम अपने अकाउंट में डालनी है और पाँच साल के बाद मैच्योरिटी अमाउंट आपको मिल जाता है। अगर आप चाहें तो इस अपने अकाउंट को पाँच साल के लिए और एक्सटेंड भी कर सकते हैं, पाँच साल के लिए बढ़ा सकते हैं और दस साल के बाद आपको पूरी रकम आपके अकाउंट में मिल जाएगी। चलिए दोस्तों, अब जान लेते हैं कि कौन-कौन इस स्कीम को इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप एक भारतीय नागरिक हैं तो आप किसी भी पोस्ट ऑफिस में जाकर अपना आरडी अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आप चाहें तो अपने बच्चों के नाम पर भी आरडी अकाउंट खुलवा सकते हैं। इसमें जॉइंट अकाउंट की भी सुविधा है, यानी कि आप अपने हस्बैंड या वाइफ के साथ एक जॉइंट अकाउंट होल्डर बन सकते हैं। साथ ही इसके ऊपर कोई लिमिट नहीं है, आप चाहें तो एक से ज़्यादा आरडीज़ भी ओपन करा सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। दोस्तों, आरडी में लॉक इन फीचर की भी सुविधा होती है, यानी कि आरडी की ब्याज दर एक समान रहती है। आपने जिस समय पर अपना आरडी अकाउंट खुलवाया है, आपकी इंटरेस्ट रेट उस समय के हिसाब से लॉक हो जाती है, यानी अगर आने वाले सालों में ब्याज दर कम भी हो तो भी आपके आरडी अकाउंट पर कोई असर नहीं होगा, आपको वो एक निश्चित ब्याज दर प्राप्त होती रहेगी। दोस्तों, आरडी से आपको कई बेहतरीन फीचर्स मिल जाते हैं, आइए उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहला फीचर है ट्रांसफ़र का, यानी कि आप अपने आरडी अकाउंट को एक पोस्ट ऑफिस से दूसरे पोस्ट ऑफिस में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर कभी आप अपनी सिटी चेंज करते हैं तो आप अपने नए शहर में अपना आरडी अकाउंट ट्रांसफ़र करा सकते हैं बहुत ही आसानी से। साथ ही अगर आपको ज़रूरत हो तो आप अपना फिफ्टी परसेंट पैसा निकलवा भी सकते हैं आरडी अकाउंट से, पर एक साल बाद ही, यानी कि अगर आपकी आरडी खुले को एक साल से ऊपर का समय हो गया है तो आप अपने अकाउंट से पचास परसेंट पैसा विड्रॉ करा सकते हैं, निकाल सकते हैं, अगर आपको कोई ज़रूरत पड़े तो।
चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इंटरेस्ट की, यानी कि अगर आप post office में आरडी खुलवाते हैं तो आपको अपने पैसे पर कितना ब्याज मिलता है। दोस्तों, 1 अप्रैल 2020 के बाद पोस्ट ऑफिस की आरडी का इंटरेस्ट रेट 5.8% कर दिया गया है, यानी कि आपको अपने पैसे पर हर वर्ष 5.8% का इंटरेस्ट मिलता है, जो कि एक सिंपल बैंक के सेविंग अकाउंट से बहुत अच्छा है। ये कंपाउंडिंग इंटरेस्ट होता है, यानी कि हर साल आपका पैसा बढ़ता रहता है। चलिए इसको कुछ एग्जाम्पल्स के साथ समझ लेते हैं। मान लीजिए आप हर महीने पाँच सौ रुपये अपने अकाउंट में डाल रहे हैं, यानी कि पाँच सालों में आप तीस हज़ार रुपये जमा कराएंगे। दोस्तों, आपको मैच्योरिटी पर चौंतीस हज़ार आठ सौ अड़तालीस रुपये मिलेंगे, मतलब आपको तीस हज़ार के बदले चार हज़ार आठ सौ अड़तालीस रुपये का ब्याज मिलेगा। वहीं अगर आप हर महीने हज़ार रुपये अपने आरडी अकाउंट में डाल रहे हैं, यानी कि पाँच सालों में साठ हज़ार रुपये, तो आपको मैच्योरिटी पर उनहत्तर उनहत्तर हज़ार छः सौ छियानवे रुपये मिलेंगे, यानी कि हज़ार रुपये की आरडी में आपको पाँच सालों में नौ हज़ार छः सौ छियानवे रुपये का ब्याज मिलेगा, जो कि एक अच्छा अमाउंट है। वहीं दोस्तों, अगर आप हर महीने दो हज़ार रुपये को सेव करते हैं, यानी कि पाँच सालों में एक लाख बीस हज़ार रुपये, तो आपको पाँच साल बाद एक लाख उनतालीस हज़ार तीन सौ तिरानवे रुपये मिलेंगे, यानी कि आपको यहाँ पर उन्नीस हज़ार तीन सौ तिरानवे रुपये का ब्याज मिलने वाला है। साथ ही अगर आप हर महीने पाँच हज़ार रुपये सेव करते हैं, यानी कि पाँच सालों में तीन लाख रुपये, तो आपको मैच्योरिटी पर तीन लाख अड़तालीस हज़ार चार सौ तिरासी रुपये मिलेंगे, यानी कि इस केस में आपको अड़तालीस हज़ार चार सौ तिरासी रुपये का ब्याज मिलेगा अपने पैसों पर। दोस्तों, आरडी एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है अगर आप थोड़े-थोड़े पैसे सेव करना चाहते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें। कमेंट्स में आप अपने क्वेश्चंस डाल सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आपके सभी सवालों के जवाब आपको सही-सही दे पाएँ। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, परिवार के साथ शेयर करें ताकि ये जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया। मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद।